स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल जसी रिव्यूज में अगर आपको हमारे चैनल की वीडियोज पसंद आती हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तांकि आपको हमारे चैनल की वीडियोज की नोटिफिकेशन जल से जल मिल सके दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं Hyundai Grand Item News के बारे में जिसे Hyundai ने आज यानि मंगलवार को भारते बाजार में लाँच किया है Hyundai Grand Item News आज भारते बाजार में लाँच हो गई है इसकी कीमा 4.99 लाख रुपे से रखी गई है Grand Item News को चार वेरियंट में बाजार में उतारा गया है नई कार Hyundai के Item ब्रैंड की थर्ड जनरिशन कार है इसका लुक Grand Item के वर्तमर मॉडल से अलग स्पोर्टी और बॉल्ड है या कार 8 कलर्स में उपलब्ध है मार्किट में इसकी टककर मारूती स्विफ्ट और फोर्ट फिगो जैसे कारों से होगी Grand Item News में दिये गए हैं शाप प्रोजेक्टर हैड लैंप, LED DRL, नई कास्केडिंग ग्रिल, बोनट पर अग्रेसिव लाइन्स और नए फोग लैंप्स इसके लुक को शांदर बनाते हैं कार में पीछे की तरफ रैप अराउंड, टेल लाइट्स, रियर बंपर में इंडिकेटर रिफ्लेक्टर्स, बूट के सेंटर में हुंडाई का बड़ा लोगो और उसके नीचे नियोस लिखा हुआ है नीचे लंबी क्रॉम पट्टी और धाइनी तरफ वेरियंट का बैज है नंबर प्रेट लगाने की जगा बंपर पर है एक शेप वाले सी पिलर के उपर जी आइटेल लिखा हुआ है साइड में भी दी गई लाइन्स कार के साइड लुक्स को अट्रेक्टिव बनाती है बात करें इंटिरियर की तो ग्रेंड आइटेन योस का इंटिरियर को वाइट ब्लेक डूल टोन ट्रीटमेंट दिया गया है इसमें आपको Android Auto रैपल कारपले के साथ 8 इंच का टस्क्रीन इंफोर्टेन्मेंट सिस्टम, सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल, 3 स्पोक मल्टी फंक्शनल स्टेरिंग वील, आटो क्लाइमेट कंट्रोल, रियर एसी वेंट्स और वायरलेस चारजर, पुश बटन स् स्टॉप के साथ स्मार्ट की जैसे फीचर्स मिलते हैं, अब अगर हम सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी के लिए स्कार में रियर पार्किंग सेंसर, ड्यूल एर बैक्स, एबीडी के साथ ABS, अमर्जंसिस टॉप सिगनल और पेडिशन प्रोटेक्शन जैसे फीचर्स भी द में पेश किया है, मैनूल ट्रांस्मिशन, एम्टी और ड्यूल टोन समेथ, ग्रैंड आइटन नियोस कुल आठ ऑप्शन में अवेलिबर है, इसकी कीमत 4.99 लाख रुपे से शुरू होकर 7.99 लाख रुपे तक जाती है, अब बात करते हैं इंजन की, ग्रैंड आइटन निय पेट्रोल इंजन है, जो 82 भी एच्पी का पावर और 114 अनम टॉक जनरेट करता है, डीजल इंजन भी 1.2 लिटर का ही है, जो 74 भी एच्पी का पावर और 190 न्यूटन मेटर टॉक जनरेट करता है, दोनों इंजन के साथ 5 स्पीड मैनूल और आटोमेटिक मैनूल ट्रांस्म के अप्शन उपलब्ध है, पेट्रोल इंजन बी एस 6 एमिशन नॉम्स के अनुरूप दिया गया है, अब बात करते हैं हम मैलज की जो भी किसी भी कार सबसे प्रमुक होती है, तो पेट्रोल इंजन इस ग्रेंड आइटर नियूस का आपको 20.7 किलोमेटर और एम्टी में 20. पांच किलोमेटर प्रती लीटर का एवरेज देगा, और डीजल की बात करें तो डीजल इंजन का मैलेज मैनोल और एम्टी दोनों में 26.2 किलोमेटर प्रती लीटर है, जो की अपने आग में एक बहुत ही अच्छी चीज है, हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें.